आदेश आदेश, जय श्री महाकाल। मैं Vikarath Nath अघोरी अपने भैरव कापालिक तंत्र में आप सभी मित्रों और दोस्तों का स्वागत करता हूँ। वापस मैं पुनः आप लोगों के सामने आज एक बादशाह जिन्नात की साधना लेकर आया हूँ और इसके विषय में आप लोगों को जानकारी देने के लिए आया हूँ। बादशाह जिंद जो होता है वह बहुत ही पावरफुल होता है। जितने जिन्नात होते हैं वह सभी का बादशाह होता है और इसकी साधना जुम्मे रात से की जाती है। और इसमें सर्वप्रथम आपको क्या करना है, कोई नदी देखनी है या तो कोई तालाब देखना है और आपको सात घोड़े बनाने हैं छोटे-छोटे और उसको हरे रंग से, आसमानी कलर से रंग देना है उन घोड़ों को। और रंगने के बाद आपको जो मैं मंत्र बताऊंगा उस मंत्र को आपको ग्यारह माला जाप करनी है और यह साधना इकतालीस दिन की है। अगर यह बादशाह जिंद आपके ऊपर खुश हो जाता है तो अपने साधक को धन धान्य से परिपूर्ण कर देता है। यह जब आकाश से उतरता है तो सोने की बरसात होती है। मैंने तो यह साधना नहीं की है, यह पर यह मेरे परम पूजनीय गुरुदेव वीरनाथ अघोरी ने की थी। उनके बताए अनुसार मैं आप लोगों के सामने यह साधना लेकर आया हूँ। यह साधना इकतालीस दिन की है, बिल्कुल सात्विक है। आपको मांस, मदली, मदिरा, बीड़ी, तंबाकू, झूठ बोलना, इन सब चीज़ों से आपको परहेज करना है। अगर कोई मुसलमान भाई कर रहा है तो आपको जा नमाज के ऊपर काबा शरीफ की तरफ, पश्चिम की दिशा की तरफ मुख करके बैठे, अथवा कोई हिंदू भाई कर रहा है इस साधना को, अपना हाथ पैर धो के पश्चिम दिशा की ओर मुख करके बैठना है उसको, और पांचों घोड़ों को सामने रख देना है। आपको सात दिन इस साधना को तालाब या नदी के किनारे करनी है। जब आपका मंत्र सात दिन पूरा हो जाए तब आपको इस साधना को ताल, तालाब में अपने गर्दन तक पानी में खड़े होकर ग्यारह माला करनी है इसकी। और यह साधना आपको रात्रि काल में ही करनी है, ग्यारह बजे के बाद ही करनी है यह साधना। बेहद ही खतरनाक यह साधना है। मजबूत दिल वाला, मझा हुआ साधक ही इस साधना को कर सकता है, क्योंकि जब बादशाह जिंद उतरता है तो उसके साथ बहुत सारे उसके गण भी आते हैं। इसलिए साधक को निडर होना चाहिए और अपने गुरु आदेश से ही यह साधना करें और इसमें दिशा आपकी पश्चिम ही रहेगी। जब आप तालाब के किनारे करेंगे इस साधना को तो आपको राई के तेल के दीपक नौ बाती का लगाना है। नौ बाती का आपका दीपक रहेगा। दिशा आपकी पश्चिम पश्चिम रहेगी और माला आपकी रुद्राक्ष की रहेगी। अगर कोई मुसलमान भाई कर रहा है तो उसकी माला तस्वीर रहेगी। मंत्र मैं आप लोगों को बता दूंगा, अपना नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं। जिनको भी यह बादशाह जिन्नात की साधना करनी है वह बेहिचक मुझसे संपर्क करें, मैं उनको यह साधना का पूरा मंत्र बता दूंगा। और यकीन मानिए, इस साधना कर को अगर किसी साधक ने संपूर्ण निष्ठा और संपूर्ण विश्वास से किया तो यकीन मानिए कि जरूर से जरूर बादशाह जिंद आकाश से उतरता ही उतरता है। और जब वह उतरता है तो सोने की असरफियों की बरसात होती है। बहुत सारे साधक क्या करते हैं कि जैसे चालीस इक्कीस दिन बैठे और नहीं आया, साधना संपन्न नहीं हुई, तो कहीं ना कहीं उसमें साधक की गलती होती है, कहीं ना कहीं उसमें साधक की त्रुटि होती है। इसलिए साधना काल में बेहद ही सावधानी की जरूरत होती है। साधना जितनी ज़्यादा गुप्त हो उतना ही फलदायी होता है। साधना काल में आपको बिल्कुल निडर रहना चाहिए, जमीन पे शयन करना चाहिए, बुरी नज़र से बचना चाहिए, झूठ बोलने से परहेजों से बचना चाहिए और सदैव ही अपनी इष्ट शक्तियों के प्रति समर्पित रहना चाहिए। साधना को जितना ही विश्वास से करोगे आप, उतना ही आपको फल मिलेगा। और यह बादशाह जिन्नात अगर आपके पास आ गया तो समझ लीजिए आपके पास लाखों जिन्नादों की फौज आ गई। और यह अपने साधक को हर एक काम करता है, बड़े से बड़े मर्ज का इलाज का तरीका बता देता है, जमीन के नीचे का धन बता देता है, दूर बैठे व्यक्ति की सारी सारी खबर बता देता है, किसी के देवी देवता को पकड़कर भी लाके बात करा देता है। यह इतना पावरफुल होता है। पर इस साधना को वही साधक कर सकता है जो निडर है, निर्भीक है और बिल्कुल विश्वास से करे।
तो उसको इस साधना में ज़रूर सफलता मिलेगी। साधना में कोई विशेष सामग्री का वो नहीं है। मैंने जैसे बताया कि सात सात घोड़े या पांच घोड़े बनाने हैं और उसमें एक उसकी पूजा करनी है, धूप देना है, आपको खुशबूदार इत्र लगाना है और बस पश्चिम दिशा की तरफ मुख करके आपको बैठ जाना है। आगे भी मैं आपको साधना लेते के आता रहूँगा। मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एवं शेयर करिए और अपना प्यार देते रहिए। आदेश, जय श्री महाकाल।